नमस्कार आपकी जना दाला तुछ से मेहूरा ज़या पाल मैं समय सेवड़ा बदान सवाद छेत्री में हूँ जहां पर बाउजन समाज पार्टी के प्रत्यासी लाकन सिंग्याद हमारे चाहर चुड़ रहे हैं लाकन सवाद छेत्री में जिस तरीके से जो आपको आतूफानी है उसका जवब हमें 17 नॉम्मर को मिल जाएगा और जिन लोगों ने धत्या में सोके और राइनी सोड़ा में करते हैं तो उनको भी जवाब जनता देगी कि उन्होंने हमारी समझ करके दतिया में रेश्ट करते हैं और महीने दो-चार महीने में एक छक्का लगा करके चले जाते हैं और जनता यां परसान होती रहती है और जो यहां समस्या है जनता की वो कई पहले ही समस्या तो तीन पुल डे गए और पुलों की बज़े से गॉलर की दूरी 60 किलो मीटर थी वो 160 किलो मीटर हो गई और लोगवा कितने परिशान हैं खाथ की समस्या बिजली की है पानी की है तो जब यहां बर्तमान पिछले कई विदाय के यहां दतिया की बने और उन्होंने स्योड़ा की जनता से जीतने के बाद कोई मतलब नहीं रखा तो अब जो चुनाओ 17 नॉम्बर को होना है उसमें स्योड़ा बिदान सभागी जनता जरूर सबक सिर्खाएगी और उनको अहरा करके बापस दतिया बेजेगी चुनाओती क्या है इस समस्यादा आपके सामें हमारे सामने कोई चनाति यहां जनता का भर पूरसह न है जिस तरह से हम जनता के लिए 24 गंटे सुलब रहे हम परोट कोई हमारी कम जोर हैं आरहे हैं जिस तरह के से जो आपने अपने होस्पीटल में लोगों को हिलाज किया तमाम सारे काम किया आपको लगता है कि यह बोट यह बोट में तबने हैं जरूर देखिये हमने on a 26,000 मुध्यों निश्णा केमप लगाए गवाले दोख्टर बल रवाय निसल चेक अप किया निसल दवाय माटी और हमने लाच उचाड में केम्प लगाया इंदरगण में दो बार लगाया थरिट में लगाया सब जगहें जो केम्प लगाएं और उनसे मरीजों को फायदा पहुचा है दूसरा हमारा एपल ऑस्पीटल गॉयलर में यहां मरी पैसा नहीं भी गरीब हैं तो हम जरूरिय हमारे उस्पीटल में और और इसा जो लोग हमारे होस्पीटल में गए हैं वो इस तरह एक से मानते हiblical कि फायदा हुआ है तो उसका फायदा में मिलेगा तक्कर किस से होने वाली घंस्याम से प्रदीव अगरवाल से या कोई और देखिए तक्कर तो भीजे भीजे से भी हो सकती है क्योंकि वो जो है पैसे वाली लोग है खरीद फरुक से हमेशना जीतते रहे हैं और राजा साथ पिछली बार जैसे मैं आप पांस साल का Item हो गया तो हो सकता है प्रदीव जी का जनता ने माप कर दिया ओप्रदीव को अब यह ंबिस्दा प्रतमारें बडाय कर आए गसे हमसी तो इन से जनता ज्यादा ना राजा है अब जिस से ही मुकाबला हो पर मैं मानता हूं कि मुकाबला हमारा किसी से नहीं है क्योंकि ये दोनों नेता जो दतिया में सो करके सिवड़ा को चरागा समझते हैं उस सिवड़ा में राजनीत करते हैं की अब इन से उख गया है ना शेर्जाम की शकर देखना चाहेता ना पुपर देखना चाहेता है क्या कायेंगे आपने कھेड़ी बाठ गाउं देखा और नहीं कि ऐ न मेसे पाइड देखा है यूआ कि तोड़ा क्या है कि थोड़े बाबली लोग है और उन्होंने उन लोगों को तंग करके जो है कई बार बोर्ड नहीं डालने दिए हम प्रयास करें कि उनकी समस्या है उन्होंने बाइसकार कर दिया कि हम मद्दान नहीं करेंगे यहीं समस्या आपके रसूल परागाओं की है और रसुल पराम में भी वो बोर्ड नहीं डाल रहा है और को लेत में जो की समस्या है वह बड़ी समस्या है क्योंकि जौनिया से होकर के लाइट आनी है और वह आज जो इस चीज के बैसकार कर रहे है तो कि उसल्च लाइब न में और लाइट सुचाज रूफ से चलना यह जाकर करें समझाए भी है और हमने यह कहा है कि छा मेर्स परसंट पर सिंदार की समझ चाल करता और आप डालाए मोझे बोड दें चुना मैं हार रहा हूं जीत हूं लेकर रसुल्परा का रोड़ बनाने की मेरी पूरी जावदारी है और यह समस्या श्मयने पहले होती तो रसुल्परा में आज रोड डल गया होता है खेरी वाट के साथ क्या करेंगे खेरी वाट के साथ भी रोड बना है चुना औहारने जीतने से कोई मदद ने ठरेड में चोटे आलंपर से लेके तीम-चार मोझे के जले हैं उधर भगववापरा के पीचे गोपल प्रह और छोटा पॉर्सा कुछ भगववववापरा के किसान जी अभी हमारे साथ महीं हैं एक संगल किसान मेरे आने के बाद पिछले पांच साल में एक कोई किसान ये नहीं कह सकता चाहाँ उसका दशवीगा जलाओ या दशवे से जलाओ खाल जलाओ हमने जरूरान रोक के उनको मापजा दिल्वाया है अगर किसी को माफजा नहें मला है तो वह उमको भिलकुल मैं उसका भलकुल दोसी हूँ और मैं बलकुल इस चीज को मानता हूँ कि मैंने एक छोटे से छोटे किसान को भी नहीं चोड़ा के उसको माफजा नहा मिला हो। जितने भी आगें लगी हैं गन्ने में तो अभी रावत बेल्ट के हमारे साथ लोग हैं उन्होंने का सौ साल से गन्ने जल रहा हैं किसी का एक रुपया भी आद दिन तर नहीं मिला लेकर मैं कह रहा हूं पिछले पांस साल में 23 लाग रुपया सब गन्ना का मौपजा हमने रा प्राइबेट गाड़ी से लेकर के पल हुस्पीटल में उनको भरती कराया और उनका इलाज किया यहां भी जितने एक्सिडंट होते हैं जो भी घटना होती हैं तो पूरी पब्लिक को मालूम है कि सो नंमर गाड़ी से पहले हमारी गाड़ी पहुंचती है आज दिन तक जित तक नहीं पहुंचवाई और जबता मुझे काम करना है तो ना पहुंच पाएगी अगर मैंने सच्चाई से काम किया है और मेरे बारे में मुझे लोगों ने पिछली वार नहीं परकपाया क्योंकि दो महीने का चुना हम लड़े थे लोग हमें नहीं समझवाए अब पांस साल में मैंने जो काम किया है और अगर सही काम किया इमानदाई से काम किया है तो वो हमें मद्दान करें और मैंने कोई दोगादरी जनता के साथ की या जूट बोला है या जनता को चक्कर कटा है कोई भी किसी प्रकार का तो मुझे बिल्कुल बोट न करें बिल्कुल तो इस समय हमारे साथ बहुजन समाज पार्टी के प्रत्यासी लागन सिंग यादब बने विदि चुड़े रही हमारे साथ नमस्कार